और दिखें इस बीच बादचीत की पहल शुरू हुई है दो दौर की बादचीत हो चुकी है और एक और बड़ी खबर इस वक्त आपको बता दें कि तीसरे दौर की बादचीत के लिए रूस तयार है तो युक्रेन से तीसरे दौर की बादचीत के लिए रूस तयार हो गया है इस युद्ध को रोकने की कोशिश बाचीत के जरिये हो इसी के तहत इसे शुरू किया गया दो दौर की बाचीत जरूर हुई लेकिन अभी तक वो बे नतीजा रही है तीसरे दौर के लिए अब फिर से एक बाचीत की टेबल पर बैठ कर दोनों ही देशों के प्रतनिधी कोई समाधान ढूम सकें या उस दिशा में आगे बढ़ा जा सके कि युद्ध रोका जा सके तो तीसरे दौर की बैठक के लिए बाचीत के लिए रूस ने अपनी तरफ से सहमती जता दी है बड़ी खबर है इस वक्त शांती वारता इस युद्ध को रोकने की कोशिशे पुर्जोर तरीके से हो रही है क्योंकि पूरी दुनिया चाहती है कि ये युद्ध रुके दोनों देशों के बीच जो दस दिनों से ये टकराव है ये युद्ध है वो बाचीत के जरीए किसी तरीके से खत्म किया जा सके इसी के लिए अगले दौर की बाचीत यानि तीसरे दौर की बाचीत हो रूस इसके लिए तयार हो गया है बड़ी खबर है इस वक्त किए युक्रेन से तीसरे दौर की बाचीत के लिए रूस तयार है झाल झाल